दिया मिर्जा ने 15 फेब्रेरी को मुंबाई के बिजनसमैन वेभब रेकी से शादी की ये शादी बेहत ही सिंपल और प्राइवेट अफ़ेर थी जिसमें दिया मिर्जा भी बेहत सिंपल ब्राइडल लुक में दिखी लेके बेहत ही खुबसूरत लग रही थी दिया मगर क्या आप जानते हैं कि दिया की शादी बॉलिवुट की पहली सबसे अनोखी शादी थी दरसल उनकी शादी में मंडप में मंतर पढ़ने के लिए धोती कुर्ते पहने कोई पंडित जी नहीं थे बलकी इन महिला पुजारण ने कराए थे दिया और वेभव के साथ फेरे जी हाँ पहली बार बॉलिवुट के तिहास में आपने देखा होगा कि एक फीमेल प्रीस्ट यानि महिला पुजारण ने शादी के रिती रिवास कराए हो इनका नाम है शीला अत्ता जिनकी एक फोडो खुद दिया ने अपने सोचल मीडिया काउंट कर शेर की जिसमें शीला जी दिया और वेभव रेकी के साथ नसर आ रही है शीला जी सभी वीदी विधान के साथ दिया और वेभव की शादी के रिच्वल्स परफॉर्म कर रही है इस पिच्चर को शेर करते हुए दिया ने अपने ट्वीट में लिखा है जाहिर है कि दिया की शादी पहली ऐसी बॉलिवुड शादी है जिसने पेट्रियाक और स्टीरियो टाइप्स को तोड़ दिया है क्योंकि अब तक आपने किसी भी बॉलिवुड वेडिंग में फीमेल प्रीस्ट को रिचुल्स ने भाते हुए नहीं देखा होगा ऐसे आपको बता दे कि कॉलकता की रहने वाली नंदनी भॉमिक पहली महिला है जिन्नोंने समाज की सारी बाधाय तोड़ी और लोगों की बातों से अलब निकल कर पंडित के तौर पर काम करना शुरू किया नंदनी भौमिक कॉलकता की रहने वाली है, उनके पेशे की बात करें तो वो पेशे से संस्क्रिट की प्रोफेसर और एक नाटक कलाकार है लेकिन वो विवाह में बढ़ी असानी से मंतर भी बोल देती है क्योंकि उन्हें संस्क्रिट के विशे में महारत हासिल है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो नंदनी पिछले 10 सालों से इसी काम को कर रही है इतना ही नहीं वो अब तक 40 से ज्यादा शादिया कर पाचुकी है नंदनी की शादियों में जो खाथ बात है वो ये कि वो शादियों में कन्या दान नहीं कराती वो इसका विरोध कर दी है क्योंकि उनकी माने तो कन्या कोई चीज या कोई वस्तु नहीं कि उसका दान किया जाए जाहिर है कि ठीक नंदनी की तरह शीला अप्ता ने भी रूडिवादी सोच को तोड़ते हुए दिया की शादि कर गाई है और इसलिए दिया की शादी बॉलिवुड की तिहास की पहली सबसे अनोख ही शादी बन गई बॉलिवुड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करे हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवुड को आप बिलकुल घंबेगे